नमस्कार मित्रों, मैं दिनेश कुमार चरण आप सबका इस YouTube channel Hindi साहित्य का अध्ययन में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। और आज का हमारा विषय है जेआरएफ क्या है, जेआरएफ जूनियर रिसर्च फेलोशिप ये कौन देता है, किसे मिलती है, किस प्रकार से प्राप्त की जा सकती है, इसके क्या फ़ायदे हैं और ये कितनी जेआरएफ मिलती है, कितने सालों के लिए मिलती है, इन सारे प्रश्नों का जवाब मैं इस वीडियो के माध्यम से देने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, आपको संपूर्ण जानकारी दी जाएगी क्या है, कैसे मिलती है, कि, किस प्रकार से आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, कब आप एलिजिबल होते हो, तो सारी की सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मैं देने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, जेआरएफ है क्या? दरअसल जेआरएफ यूजीसी के द्वारा नेट की परीक्षा का आयोजन किया जाता है, नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट, राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा। किसी भी विषय में अगर आप पीजी हो, स्नातकोत्तर की उपाधि अगर आपने धारण कर रखी है, तो उसके बाद में अगर आप असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हो तो उस स्थिति में आपको नेट क्लियर करना होता है। अगर आपने नेट क्लियर कर लिया तो आप असिस्टेंट प्रोफेसर या कॉलेज लेक्चरर, जिसे आजकल असिस्टेंट प्रोफेसर ही कहा जाता है, उसके लिए क्वालिफाइड हो जाते हो कि उसका, उसके परीक्षा में बैठने के लिए आप एलिजिबल हो जाते हो। पहली शर्त है नेट, या फिर नेट हो सकता है, वो सेट भी हो सकता है, ठीक है। और उसके बाद में अब बारी आती है जेआरएफ की। दरअसल होता क्या है कि यूजीसी जब नेट का आयोजन करवाती है तो उस समय जो टॉप स्टूडेंट होते हैं उन्हें जेआरएफ के लिए अवार्ड लेटर दिया जाता है, और वो जेआरएफ है जूनियर रिसर्च फेलोशिप। वह कब दिया जाता है? वह दरअसल रिसर्च के लिए दिया जाता है, शोध कार्य के लिए। इसके लिए आपको एमफिल या पीएचडी में प्रवेश लेना होता है, मतलब शोध के लिए आपको जेआरएफ प्रदान की जाती है। मतलब यूजीसी ये चाहती है कि अगर आप होशियार हो और उस परीक्षा को आपने पास किया है तो उस स्थिति में सरकार की तरफ से आपको फेलोशिप दी जाएगी। तो पहली बात ये यूजीसी प्रदान करती है, और दूसरी बात यह है कि ये शोध के लिए दिया जाता है, शोध के लिए फेलोशिप है। और तीसरी बात है कि ये कब तक मिलता है, इसका मैं अंत में आपको आ, सारी डिटेल बताऊंगा। तो आपको एक चीज़ तो ध्यान हो गई कि जेआरएफ है क्या। दरअसल ये नेट क्वालिफाइड करने वाले में से ही होशियार विद्यार्थियों को, अभ्यर्थियों को दिया जाने वाला एक फेलोशिप है जो शोध कार्य के लिए दिया जाता है, ठीक है। अब दरअसल बात यह आती है कि आखिरकार अगर आपको जेआरएफ अवार्ड लेटर भी मिल गया, अब आप कैसे इसके लिए अप्लाई करोगे, कैसे करें आप, ठीक है। अब दरअसल क्या है कि किसी जेआरएफ या फेलोशिप उठाने के लिए आपको पहली शर्त होती है कि किसी भी विश्वविद्यालय में आपका शोध के अंतर्गत प्रवेश होना चाहिए। मतलब आग अगर आप एमफिल भी कर रहे हो या पीएचडी भी कर रहे हो, किसी एक में आपका प्रवेश होना चाहिए, तब जाकर इसके लिए आप आवेदन कर सकते हो जेआरएफ के लिए। आपका आवेदन प्रवेश हो गया जैसे आज की तारीख में, तो आज की तारीख से ही आपकी जेआरएफ शुरू हो जाएगी। मतलब आपके जिस दिनांक को आपका प्रवेश होता है उसी दिनांक से आपकी जेआरएफ स्टार्ट हुई मानी जाती है और उसके तीन महीने के बाद आप आवेदन कर सकते हो। और आवेदन करने के एक डेढ़ महीने बाद जैसी भी प्रक्रिया है उसके माध्यम से आप जेआरएफ आपके खाते में आ जाती है। और और फिर जैसे आपने किसी भी विभाग में प्रवेश ले लिया, प्रवेश लेने के बाद में उस विभाग के एचओडी का मतलब हेड ऑफ डिपार्टमेंट का, विभागाध्यक्ष का ये दायित्व बनता है, या फिर उसके उसके पास सारी शक्तियां होती है कि आपके फॉर्म जो एनेक्सर के माध्यम से आता है, सारी जानकारी आपको यूजीसी नेट की वेबसाइट के माध्यम से मिल जाती है। उस फॉर्म को भर के आप, आजकल तो विश्वविद्यालय के एडम ब्लॉक में होता है और पहले हमारे टाइम में बैंक में फॉर्म जमा करवाना होता था, तो एक ही बात है, जहाँ भी हो वहाँ आप करवा सकते हो आराम से। और उसके बाद में है ये कब तक मिलती है, मतलब जेआरएफ जो होती है वह अगर आप पहले एमफिल में प्रवेश ले लेते हैं, कभी-कभी ये भी होता है कि आपका एमफिल में हो गया पीएचडी में नहीं हुआ, तो उस स्थिति में क्या होता है कि आप एमफिल में प्रवेश ले लिया, एमफिल में जितने साल मतलब ज़्यादा से ज़्यादा दो साल तक आप ले सकते हो, एक डेढ़ साल का होता है दो साल तक खींच सकते हो। तो दो साल अगर आपने एमफिल में उठा लिया जेआरएफ, तो वहाँ पर आप दो साल तो वो उठा लिए और तीन साल और उठा सकते हो, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा पाँच साल तक आप जेआरएफ उठा सकते हो। आजकल ये एक नियम बना दिया है कि एक साल का और एक्सटेंशन ले सकते हो, मतलब एक साल और इसे बढ़ाया जा सकता है। ठीक है, अब दरअसल क्या है कि एक होती है जेआरएफ और एक होती है एसआरएफ। जेआरएफ दरअसल क्या है, जूनियर रिसर्च फेलोशिप है। जिस समय आपका शोध में प्रवेश होता है उस समय आप जेआरएफ उठाओगे, मतलब जूनियर रिसर्च फेलोशिप। जैसे ही आपके शोध में दो साल पूरे हो जाते हैं फिर आपको सीनियर रिसर्च फेलोशिप दी जाती है। ठीक है ना, तो सीनियर रिसर्च फेलोशिप अलग से कोई अवार्ड नहीं होता है, जेआरएफ ही दो साल के बाद में एसआरएफ में कन्वर्ट करवानी पड़ती है। ठीक है, और ये कन्वर्ट होती है आपके जो गाइड होंगे, शोध निदेशक होंगे, उसके माध्यम से ये कार्य संपन्न किया जाता है। एक फॉर्म भर के दिया जाता है और वो सारी की सारी प्रक्रिया है जो आपके प्रवेश के पश्चात आपको पता चल जाती है। ठीक है, अब दरअसल ये है कि हमें ये जानना है कि जैसे जेआरएफ आपको प्रति माह कितनी दी जाएगी, कितनी राशि आपको आपके अकाउंट में आ जाएगी, कैसे उठा सकते हो, किस प्रकार की इसकी प्रक्रिया है। ठीक है, अब दरअसल सबसे पहली बात जेआरएफ जो होती है वो अब उसे बढ़ा दिया गया है। पहले जब मैं कर रहा था पीएचडी, हालाँकि पीएचडी तो अब भी चल रही है, लेकिन नौकरी लगने के बाद जेआरएफ छोड़ दी मैंने, ठीक है ना। तो जेआरएफ जिस समय मैं कर रहा था तो उस समय जेआरएफ के रूप में दी जाती थी पच्चीस हजार रुपये, लेकिन अब उसे बढ़ाकर कर दिया है तीस हजार रुपये कर दिया है। मतलब जेआरएफ अगर आप अब पीएचडी या एमफिल में प्रवेश लेते हो तो आपको जेआरएफ प्रति माह इकतीस हजार रुपये मिलेगी, ठीक है। और एसआरएफ, एसआरएफ दरअसल दो साल बाद ये जेआरएफ है वो एसआरएफ में कन्वर्ट हो जाती है और दो साल बाद आप प्रति माह पैंतीस हजार रुपये आपको दिए जाएंगे एसआरएफ के रूप में, ठीक है। अब ये तो होता है मूल, मतलब जेआरएफ और एसआरएफ। फिर बाद में आप किस शहर में रहते हो, जैसे आप दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, यहाँ पर अगर आप पीएचडी कर रहे हो तो आपका एचआरए बनता है, हाउस रेंट अलाउंस। तो आ, जैसे कि आ, मकान किराया भत्ता जो होता है ना वो दिया जाता है, ठीक है ना। तो ये एचआरए अलग अलग शहरों के अनुसार अलग अलग है, ठीक है ना। अब जैसे कि आप किसी छोटे शहर में रह रहे हो, छोटे से छोटे में, तो आपको आठ प्रतिशत एच आर ए दिया जाएगा। उससे बड़े शहर में रह रहे हो तो वहां पर आपको सोलह प्रतिशत एच आर ए दिया जाएगा और महानगरों में रह रहे हो तो आपको चौबीस प्रतिशत एच आर ए दिया। एच आर ए किसका प्रतिशत दिया जाएगा? जैसे जे आर एफ इकतीस हजार है तो इकतीस हजार का आठ प्रतिशत, सोलह प्रतिशत और चौबीस प्रतिशत। इसी प्रकार से पैंतीस हजार का आठ प्रतिशत, सोलह प्रतिशत और चौबीस प्रतिशत, इस प्रकार से आपको एच आर ए के रूप में दिया जाता है। अगर आप किसी भी विश्वविद्यालय के छात्रावास में प्रवेश ले लेते हो तो आप इस एच आर ए के लिए एलिजिबल नहीं होते हो, ठीक है ना। और दूसरी बात ये होती है कि किसी ने एक कमेंट लिखा था किसी साथी ने कि विश्वविद्यालय अगर कोई नेट उत्तीर्ण है और नेट उत्तीर्ण होने के बाद में अगर जेआरएफ नहीं है तो उसे क्या फेलोशिप देता है। कुछ विश्वविद्यालय ऐसे हैं जो फेलोशिप दे रहे हैं और देते हैं, लेकिन कुछ विश्वविद्यालय ऐसे हैं जो नहीं देते। जैसे राजस्थान विश्वविद्यालय जयपुर पहले यह फेलोशिप दिया करता था, लेकिन आजकल कुछ समय से इसको बंद कर रखा है। हो सकता है अब वापस शुरू भी कर सकते हैं। और कुछ विश्वविद्यालय फेलोशिप के रूप में आठ दस हज़ार रुपये देते हैं और कुछ दे रहे हैं, कुछ इतने बंद कर दिया। तो इसका कोई निश्चित मापदंड है नहीं। तो मुझे नहीं लगता कि रेगुलर जिस प्रकार से जेआरएफ और एसआरएफ मिलती है उस प्रकार से मिलती होगी। हाँ, कुछ को मिल रहा होगा, कुछ को नहीं मिल रहा होगा, यूं कहा जा सकता है, ठीक है। तो ये थी दोस्तों संपूर्ण जानकारी जेआरएफ के बारे में। और भी कुछ अगर जानकारी चाहते हो जेआरएफ या इससे संबंधित या पीएचडी से संबंधित, रिसर्च से संबंधित, तो मुझे आप नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। आज के लिए इतना ही, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।